नमस्कार मेरे प्यारे साथियों, मैं Harish Tiwari आप सबका स्वागत करता हूं आपके बहुत ही प्यारे चैनल पे World Affairs के अंदर। साथियों आज यहाँ पे 21 मई और शुरू करते हैं 21 मई के बहुत ही शानदार Current Affairs को पहले क्वेश्चन के साथ में। वो ये है, देखिए अभी हाल ही में यह किस राज्य ने अमृत वाहिनी ऐप को लॉन्च किया है for online booking of the hospital beds. Most important question है बच्चे, और इसको यहाँ पे लॉन्च किया गया देखिए यहाँ पे झारखंड की राज्य सरकार के द्वारा। The right answer यहाँ पे देखिए झारखंड राज्य सरकार के द्वारा। आप देख पाएंगे कि देखिए झारखंड के जो मुख्यमंत्री हैं हेमंत सोरेन जी, तो हेमंत सोरेन जी ने यहाँ पे देखिए जो एप्लीकेशन इसे लॉन्च किया है जिसका नाम है बच्चे यहाँ पे अमृत वाहिनी ऐप। और ये क्या करने वाला है, ये जो स्टेट गवर्नमेंट के द्वारा देखिए एक पूरा फैसिलिटीज है जो प्रोवाइड की जा रही है यहाँ पे लोगों को, ताकि वो यहाँ पे इस पैंडेमिक के अंदर हॉस्पिटल्स में जो बेड है, ऑक्सीजन है और जो अन्य चीजें हैं उनकी प्रॉपर जानकारी को प्राप्त कर सके। बहुत बड़ा इनिशिएटिव है जो किसी राज्य सरकार के द्वारा लिया गया है और खुद एक यह देखिए बहुत अच्छे डीबीएमएस डाटाबेस मैनेजमेंट सिस्टम पे काम करने वाला है। दूसरी बात यहाँ पे ये देखिए, अभी हेमंत सोरेन जी ने क्या किया था, यहाँ पे झारखंड सरकार ने क्या किया है, जो वैक्सीनेशन के लिए कोविन ऐप के जो मांग है ना उसमें बदलाव की मांग की है। मतलब उसमें जो कोविन ऐप है उसमें बदलाव की मांग उन्होंने उठाई है। उनका ये कहना कि हमारे स्टेट के लिए, खासकर झारखंड स्टेट के लिए जो वैक्सीनेशन का ड्राइव चल रहा है, जो वैक्सीनेशन का कार्यक्रम चल रहा है जिसमें बहुत से लोगों को देखिए अपने स्लॉट को बुक करने में समस्या आ रही है, तो वो क्यों ना इस अमृत वाहिनी ऐप के माध्यम से अपनी वैक्सीनेशन स्लॉट को बुक कर सकते हैं। तो उन्होंने देखिए यहाँ पे प्रस्ताव रखा है, ये मुद्दा भी सुप्रीम कोर्ट में चल रहा है। देखिए अभी क्या होता है ये देखते हैं, इसके बाद में हो सकता है कि इसे अप्रूव कर भी दे। तो अभी कोविन को लेकर देखिए कुछ समस्या चल रही है देश में। हो क्या रहा है कि जो 18 प्लस स्लॉट्स आ रहे हैं ना उसमें बहुत इश्यूज आ रहे हैं। मतलब जैसे स्लॉट्स ओपन हो रहे हैं वैसे ही बहुत सारी जल्दी स्लॉट्स भर जाते हैं। कई लोगों का मानना यह कि देखिए जो हैकर्स हैं वो हो चुके हैं। जिस प्रकार से आईआरसीटीसी, याद है आप लोगों को कि आप जब तत्काल बुकिंग करते थे तो तत्काल बुकिंग करने से पहले ही टिकट्स यहाँ पे फुल हो जाया करती थी। इसी प्रकार का कुछ एप्लीकेशन है जो यहाँ पे देखने को मिल रहा है। चलिए तो यहाँ पे ये बेसिक इंफॉर्मेशन आपको बता दिए। अगर देखिए बात करें पे झारखंड के बारे में बच्चे, तो देखिए झारखंड यहाँ पे पूर्ण रूप से लैंडलॉक स्टेट है। मतलब ये पूर्ण रूप से देखिए भू अवशिष्ट राज्य है। वैसे बता दूं मेरे साथियों कि भारत की जब बात करते हैं तो भारत में पांच ऐसे राज्य हैं जो पूर्ण रूप से यहाँ पे लैंडलॉक्ड है। तो देखिए झारखंड उनमें से एक है। रांची कैपिटल है, हेमंत सोरेन देखिए मुख्यमंत्री है, दी मुर्मू जी या द्रौपदी मुर्मू जी देखिए गवर्नर है। 15 नवंबर 2000 को बिहार से अलग करके झारखंड की स्थापना की गई थी और वर्तमान में यहाँ पे कितने जिले हैं, यहाँ पे 24 जिले हैं। ये सारे के सारे फैक्ट मैं आपको इंपॉर्टेंटली बता दिए। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन पे दिया गया वो ये है कि सतपुड़ा टाइगर रिजर्व, जिसे अभी हाल ही में देखिए ऐड किया गया है इंडिया के यूनेस्को की वर्ल्ड हेरिटेज साइट की जो टेंटेटिव लिस्ट आई है उसके अंदर, तो देखिए यूनेस्को की जो विश्व धरोहर सूची आई है बच्चे, जो स्थल की जो अस्थायी सूची आई है ना, जो टेंटेटिव लिस्ट आई है, उसमें जोड़ा गया। तो क्वेश्चन ये बनता है कि जो सतपुड़ा टाइगर रिजर्व है वो कहां पर है? तो सतपुड़ा टाइगर रिजर्व पड़ता है in the state of Madhya Pradesh. तो Madhya Pradesh is the right answer बच्चे। देखो ये Madhya Pradesh is the right answer. आपको बता दूं यहाँ पे सतपुड़ा टाइगर रिजर्व के बारे में, देखिए मध्य प्रदेश के अंदर यहाँ पे सतपुड़ा की पहाड़ियां है और मध्य प्रदेश के होशंगाबाद जिले के अंदर यहाँ पे सतपुड़ा राष्ट्रीय उद्यान है मेरे साथियों, जो कहीं ना कहीं बता दूं जो टाइगर रिजर्व भी है, बहुत ही फेमस टाइगर रिजर्व भी है। मध्य प्रदेश के होशंगाबाद की बात की जा रही है और ये बात आपको पता होनी चाहिए कि मध्य प्रदेश के होशंगाबाद के अंदर ही मध्य प्रदेश की सबसे ऊंची चोटी है जो पड़ती है पचमढ़ी में, जिसे क्वीन ऑफ सतपुड़ा कहा जाता है। तो यदि आपसे एग्जामिनेशन में क्वेश्चन पूछ लिया जाए कि क्वीन ऑफ सतपुड़ा किसे कहते हैं, तो पचमढ़ी को कहते हैं मेरे साथियों। और यहीं पे सबसे ऊंची जो माउंटेन पीक है उसका नाम है धूपगढ़, 1350 मीटर इसकी ऊंचाई है। तो अभी हम बात करते हैं किस बारे में, जरा वो देखिए ध्यान से। अभी हुआ क्या है कि यहाँ पे किसी भी स्थल को, किसी भी क्षेत्र को यूनेस्को की world heritage site, world heritage site में शामिल करने से पहले उसकी जो टेंटेटिव लिस्ट है, जो यहाँ पे अस्थायी सूची है, वो शामिल की जाती है। तो यहाँ पे प्रहलाद सिंह पटेल जी है जिन्होंने इस सूची को जारी कर दिया है मेरे साथियों। हम जब बात करते हैं प्रहलाद सिंह पटेल जी के बारे में, जो यूनियन कल्चर मिनिस्टर भी है भारत के, उन्होंने रिसेंटली अनाउंस किया यहाँ पे छह कल्चरल हेरिटेज साइट को जिसे शामिल किया गया है यूनेस्को की वर्ल्ड हेरिटेज साइट की टेंटेटिव लिस्ट के अंदर। और इस तरह से अब भारत के अंदर यहाँ पे जो संख्या वो कितनी हो गई है, 48 हो गई, 48 हो गई है टेंटेटिव, टेंटेटिव लिस्ट को मिला के। मतलब यहाँ पे देखिए अगली साल या जल्द ही इन्हें मान्यता दे दी जाएगी। तो 48 यहाँ पे टेंटेटिव लिस्ट में टोटली कर, कर दी गई है, टोटल अभी और टेंटेटिव को मिला के। अब क्वेश्चन बनता है ऐसा कि इंडिया में अभी कितनी है बच्चे, तो इंडिया में अभी देखिए यूनेस्को के 38 साइट्स हैं, यहाँ पे यूनेस्को के 38 यहाँ पे साइट्स यहाँ पे भारत में शामिल है। अच्छा एक बात और, आज मेरी ना वाईफाई स्टडी पे क्लास है यूनेस्को को लेके, आप उसे जरूर अटेंड कीजिएगा, बहुत ही बेहतरीन लेक्चर होने वाला है। एग्जामिनेशन में एक क्वेश्चन तो पक्का वहां से आने वाला है, ठीक है। सुनो, तो यहाँ पे 38 की जब बात करते हैं तो 30 इसमें देखिए कल्चरल है, एक साथ नेचुरल है और एक कौन सी पे मिक्स है। ये पूरा का पूरा आपको मैंने बता दिया है। अब क्वेश्चन बनता है सर जो छह लिस्ट आई है, जो लिस्ट दी गई है, जिन्हें टेंटेटिव लिस्ट में शामिल किया गया, उनमें कौन कौन से शामिल हैं? तो पहला है गंगा घाट और वाराणसी, मतलब वाराणसी के अंदर जो मां गंगा किनारे जो घाट बने मेरे साथियों, वो सारे के सारे इसमें शामिल हैं। फिर कांचीपुरम के जो टेम्पल्स है बहुत इंपॉर्टेंट है बच्चे, देखिए वो पड़ते हैं तमिलनाडु के अंदर। यहाँ पे सतपुड़ा टाइगर रिजर्व पड़ता है मध्य प्रदेश में। महाराष्ट्र के अंदर जो मिलिट्री आर्किटेक्चर बनाए गए हैं वो इंपॉर्टेंट है। हीरे बैंकल की जो साइट है वो है, और बेड़ा घाट जो लमेटा घाट पड़ता है नर्मदा घाटी में in the state of Madhya Pradesh, और रीजन पड़ता है जबलपुर। देखिए जबलपुर की जब मैं बात करता हूं तो मां नर्मदा किनारे बहुत ही फेमस यहाँ पे क्षेत्र है। आप कहेंगे सर मां नर्मदा क्यों कह रहे हैं? देखिए नर्मदा के बारे में आपको मैं छोटी सी बात बता दूं मेरे साथियों कि नर्मदा की हम जब बात करते हैं इसकी महानता बहुत महान मानी गई है। आपको शायद ये बात पता नहीं होगी कि जब भारत में गंगा यमुना नदी नहीं बहा करती थी तब भारत में यमुना, तब भारत में देखिए नर्मदा का विस्तार था। आपको छोटी सी बात बता रहा हूं, देखिए ये बात मैं नहीं कह रहा, ये बात ग्रंथ पुराण ग्रंथ कहते हैं, पुराण कहते हैं कि यहाँ पे इनका एक कहना है कि यमुना में आप जब 10 बार डुबकी मारेंगे, 10 बार स्नान करेंगे, आपके पाप धुलेंगे। गंगा में एक बार स्नान करेंगे, आपके पाप धुल जाएंगे। लेकिन मां नर्मदा के मात्र दर्शन करने से इंसान के पाप धुल जाते हैं। तो सोचिए, जो नदी इतनी पन्न, जो नदी के मात्र दर्शन करने से इंसान के पाप धुल जाते हो, वो नदी कितनी महान रही होगी। और ये आपको पता होना चाहिए कि मध्य प्रदेश के अंदर जो भेड़ाघाट का इलाका पड़ता है बच्चे, ये जो भेड़ाघाट है ना, ये फेमस है अपने संगमरमर की चट्टानों के लिए, मार्बल रॉक्स के लिए। ये सारे के सारे फैक्ट मैंने आपको इंपॉर्टेंटली यहाँ पे बता दिए एग्जामिनेशन के पॉइंट ऑफ व्यू से। देखिए बहुत कुछ नया मिलने वाला है बच्चे, बहुत कुछ नया मिलने वाला है, ये गारंटी है। परसों मेरी थोड़ी तबीयत थोड़ी खराब थी तो एनर्जी डाउन रही होगी, लेकिन आज आपको मैं पूरा एनर्जी में मिलने वाला हूं, ठीक है। चलो नेक्स्ट क्वेश्चन बनता है, देखिए बहुत ही प्यारा, वही कि यहाँ पे वर्ल्ड हेरिटेज साइट जो मनाते हैं बच्चे, वर्ल्ड हेरिटेज डे मनाते हैं, वो कब मनाया जाता है? तो याद कर लीजिएगा कि हर साल यहाँ पे 18 अप्रैल को मनाते हैं यहाँ पे वर्ल्ड हेरिटेज डे। और इस साल की मैंने थीम बताई थी आप लोगों को, जब मैंने आपको 18 अप्रैल का current affairs पढ़ाया था, मैंने थीम बताई थी, याद कर लीजिएगा बच्चे, यहाँ पे थीम क्या पे complex past and diverse future, ये थीम है इस साल की वर्ल्ड हेरिटेज डे 2021 की। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन पे दिया गया है वो ये कि इनमें से कौन सा स्टेट है जिसने टॉप किया है in setting up health and wellness centre under the Ayushman Bharat scheme. तो आयुष्मान भारत योजना के तहत स्वास्थ्य और कल्याण केंद्र स्थापित करने में किस राज्य ने शीर्ष स्थल यहाँ पे हासिल किया है? तो इसका जो सही आंसर है ना मेरे साथी, वो क्या देखिए यहाँ पे झारखंड है। Jharkhand is the right answer, yes. तो Jharkhand is the right answer. आपको बता दूं कि झारखंड राज्य ने यहाँ पे टॉप की है पहली पोजीशन को among the 36 states and union territory, मतलब पूरे भारत के अंदर इस स्कीम को यहाँ पे लागू किया गया था। आप जानते होंगे शायद कि वर्तमान भारत के अंदर यहाँ पे 28 स्टेट्स हैं, 28 राज्य हैं, और यहाँ पे यूनियन टेरिटरीज की जो संख्या बच्चों कितने पे देखिए 8 है। सर 8 कैसे? अरे जम्मू कश्मीर याद करो, उसके बाद मैंने बताया था कि दामर दादरा नगर हवेली और दमन दीव एक हो चुके हैं, याद करो यहाँ पे सारी की सारी बातें, ठीक है। चलो चलिए, तो यहाँ पे हम जब बात करते हैं बच्चे देखिए तो यहाँ पे 28 राज्य हैं और यहाँ पे 8 केंद्र शासित प्रदेश हैं, और इनकी जब बात करेंगे तो यहाँ पे देखिए 36 स्टेट्स और यूनियन टेरिटरी के अंदर इसे शामिल किया गया है। तो झारखंड ने देखिए यहाँ पे टॉप किया है, तो यहाँ पे implementation of the smart city projects में टॉप किया है। राजस्थान है सेकंड स्थान, सेकंड नंबर पे। अच्छा क्वेश्चन बनता है कि इस रैंकिंग को रिलीज किसके द्वारा किया गया है? तो ये रैंकिंग यहाँ पे रिलीज की गई यहाँ पे ministry of housing and urban affairs के द्वारा, और दिल्ली है 11वें नंबर पर, बिहार पड़ता है 27वें नंबर पर। ये बेसिक इंफॉर्मेशन मैंने आपको बता दी है। चलो नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए बहुत इंपॉर्टेंट है, कल का क्वेश्चन है बच्चे, बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। देखिए मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन में से एक होने वाला ये, और ये हमारे लिए थोड़ा सा चिंता का विषय भी है। क्वेश्चन क्या है इसको जरा समझते हैं। क्वेश्चन ये है कि बर्फ का एक बहुत बड़ा टुकड़ा है जिसे बोलते हैं आइसबर्ग, है ना, वो टूट गया है अंटार्कटिका से और वेडल समुद्र में जा गिरा है। इस जो आइसबर्ग का जो नाम है ये साइंटिस्ट ने क्या दिया है?
तो पहला चिंता का जो विषय वो ये है कि अंटार्कटिका से बहुत बड़ा जो लैंडमास है वो टूट गया है। दूसरा चिंता का विषय ये है कि जब ये लैंडमास टूटा है भैया तो ये गारंटी से पानी में पिघलेगा और बहुत ज्यादा मात्रा में जो क्यूबिक मीटर्स पानी है ना वो बढ़ेगा, तो जो कोस्टल एरियाज है वो काफी ज्यादा इफेक्ट होने वाले हैं। और आपको बता दूं कि देखिए कहीं ना कहीं जो साइक्लोन्स आ रहे हैं, जितनी भी यहाँ पे नेचुरल जो डिजास्टर्स हो रहे हैं, तो ये कहीं ना कहीं इनबैलेंस हो रहा है हमारी पृथ्वी के अंदर। आपको शायद थ्योरी नहीं पड़ी होगी आपने कि सैलिनिटी के बदलने से पानी के अंदर यदि नमक की मात्रा बदल जाना तो जो समुद्र की जो धाराएं होती हैं, जो ओशनिक करंट होती है, उनकी स्पीड भी बदल जाती है, उनकी स्पीड के साथ उनके देखिए मोशन भी बदल जाते हैं। तो उनकी स्पीड मोशन बदलने से बहुत सारी जो नेचुरल गतिविधियां हैं वो बदल जाती है। हम पढ़ेंगे क्या अभी, don't worry इसके बारे में। देखो यहाँ पे इसका जो सही आंसर है मेरे साथी वो कौन सा यहाँ पे A seventy six, yes you can see on the screen कि कितना बड़ा ये टुकड़ा है। देखिए अंटार्कटिका जो का जो अलग हुआ है, देखिए आप देख पाएंगे कि यहां पे हम जब बात करते हैं अंटार्कटिका का, लगभग 4320 स्क्वायर किलोमीटर का जो इलाका है ना ये अलग हो गया देखिए। और ये कहां जाके गिर गया बच्चे, ये गिर गया देखिए वेडल सी के अंदर। आपको मैं जरा दिखाता हूं, ये जो टुकड़ा है ना ए सेवेंटी सिक्स का, इतना बड़ा है कि अबू धाबी, जो अबू धाबी आइलैंड है, देखिए बच्चे जो अबू धाबी आइलैंड है उसमें ऐसे चार यहां पे आइलैंड्स बन जाएंगे, इतना बड़ा टुकड़ा है। और ये हम जब बात करेंगे तो देखिए ये अंटार्कटिका का जो ये वाला इलाका है, देखिए जो नॉर्थ में पड़ने वाला, थोड़ा सा आप नॉर्थ नहीं कह सकते, आप यही कह दीजिए। तो यहाँ पे देखिए जो रॉन आइस शेल्फ है, जो बहुत बड़ी चट्टान है यहाँ पे, उसे बोलते हैं रॉन आइस आइस शेल्फ, वहां से ही अलग हुआ है। आप इस मैप में सारी की सारी बातों को अच्छी तरह से देख पाएंगे। देखिए तो यहाँ पे साउथ पोल है और यहाँ पे देखिए हमारा कौन सा है, मैग्नेटिक साउथ पोल है। साउथ पोल अलग है और थोड़ा सा जो मैग्नेटिक साउथ पोल है वो थोड़ा सा अलग है बच्चे। देखो सुनो, अब आप देख पाएंगे ये पूरा का पूरा जो इलाका है ना, इसे बोलते हैं रॉन देखिए आइस शेल्फ है, यहाँ पे वेडल सी है। और वेडल सी के बाद देखिए ये जो इलाका यहाँ पे अलग हुआ है कौन सा है, ए सेवेंटी सिक्स। ये अभी तक के अंटार्कटिका में अलग हुए सबसे बड़े यहाँ पे आइसबर्ग में से एक है। तो कहां गया बच्चे देखिए ये कहां गया, देखिए यहाँ पे वेडल सी में गया है। इससे पहले कहा जाता कि ये जो लार्सन आइस शेल्फ है, देखिए ये है लार्सन आइस शेल्फ। आपको यहाँ पे देखिए स्कॉर्पियन की जो पूंछ होती है ना उसके जैसे कुछ स्ट्रक्चर नजर आने वाली है। तो यहाँ पे लार्सन आइस शेल्फ है जो भी यहाँ पे अलग होने की संभावना यहाँ पे बहुत लंबे समय से चल रही है। तो यहाँ पे देखिए वेडल सी के अंदर ये जो चट्टान है जाके गिर चुकी है। आपको बताऊं देखिए अंटार्कटिका के अंदर ही यहाँ पे देखिए साउथ पोल के थोड़ा नीचे की तरफ यहाँ पे एक लेक पड़ती है जिसका नाम है लेक वोस्टक। और लेक वोस्टक सबसे गहरी फ्रेश वाटर लेक में से एक है। ये अंटार्कटिका के अंदर है, लगभग चार किलोमीटर अंदर नीचे पाई जाती है। आपको बता दूं कि देखिए हम जब बात करते हैं वोस्टक के बारे में तो 1996 में देखिए रशियन एक्सप्लोरर्स आए थे और रशियन एक्सप्लोरर्स ने इस झील को यहाँ पे by the help of the seismic waves इसे प्राप्त किया था। तो लेक वोस्टक कहां पड़ता है बच्चे, याद कर लीजिएगा कि लेक वोस्टक पड़ता है in the region of Antarctica. चलो अंटार्कटिका से जुड़ा है एक और क्वेश्चन है बहुत प्यारा कि अभी देखिए अध्ययन के अनुसार अकॉर्डिंग टू स्टडी ये कहा जा रहा है कि अंटार्कटिका किस वर्ष तक जलवायु परिवर्तन बिंदु पर पहुंच जाएगा, क्लाइमेट टिपिंग पॉइंट पर पहुंच जाएगा। अब क्वेश्चन बनता है सर ये क्लाइमेट टिपिंग पॉइंट क्या है, जरा समझिए। देखिए बहुत इंपॉर्टेंट पॉइंट, यहाँ पे जिस प्रकार से क्लाइमेट में चेंज हो रहे हैं तो अभी हमारे पास वो कंडीशन है, अभी हम कंट्रोल कर सकते हैं, अभी हम चीजों को रिवर्स कर सकते हैं, लेकिन एक ऐसी कंडीशन आएगी जहां पे चीजें इरिवर्सिबल हो जाएंगी, मतलब उसके बाद हम क्लाइमेट को चेंज नहीं कर सकते मेरे साथियों। उसके बाद यहाँ पे चीजों को वापस लाना बहुत ज्यादा मुश्किल है। वो कहते नहीं है हर चीज की कदर होती है मिलने से पहले, खोने के बाद, वही कंडीशन हमारे साथ होने वाली है। तो वो कंडीशन होने वाली है 2060 में। तो ये कह दिया गया है अकॉर्डिंग टू स्टडी कि 2060 में अंटार्कटिका पहुंच जाएगा यहाँ पे देखिए क्लाइमेट टिपिंग पॉइंट पर, जलवायु परिवर्तन बिंदु पे, जिसके बाद यहाँ पे किसी भी प्रकार से क्लाइमेट के चेंजेस को रिवर्सिबल करना प्रोसेस हमारे लिए बस की बात होने वाली नहीं है। आपको बता दूं कि जिस स्पीड से यहाँ पे अंटार्कटिका की बर्फ पिघल रही है, अगर अंटार्कटिका की सारी की सारी बर्फ पिघल जाएगी ना तो बहुत सारे देशों के जो कोस्टल एरियाज है डूब जाएंगे। हम कभी भूल जाएंगे कि बंबई जैसा कोई शहर हुआ करता था, हम भूल जाएंगे कि यहाँ पे गोवा कोई शहर हुआ करता था, न्यूयॉर्क, यहाँ पे जितने भी बड़े बड़े यहाँ पे समुद्र किनारे जो शहर बसे मेरे साथियों, सबके सब यहाँ पे पानी में डूब जाएंगे। और दिक्कत यहाँ पे यह है कि अगर दो डिग्री सेंटीग्रेड में यहाँ पे औसतन बढ़ता है तो पानी की जो पानी की जो मात्रा मेरे साथियों छह मीटर से ज्यादा बढ़ जाएगी। ये रिसर्च है जो भी यहाँ पे दी गई है। तो 2060 तक ये कह दिया गया है कि किसी भी तरह से यहाँ पे टिपिंग पॉइंट को हम प्राप्त करेंगे यदि हम इसी स्पीड से चलते रहे तो। अब हो क्या रहा है देखिए कि यहाँ पे जो पेरिस एग्रीमेंट किया गया उसमें यह कहा जाए कि हम कार्बन के एमिशन को कम करें, जिससे जो ग्रीन हाउस इफेक्ट चल रहा है वो कम हो जाए, और यहाँ पे जो ग्लोबल टेम्परेचर लगातार बढ़ता जा रहा है वो कहने कि कम होना शुरू हो जाए। तो बहुत सारे मेथड्स हैं, बहुत सारे एग्रीमेंट्स चल रहे हैं, लेकिन एग्रीमेंट काम करने से नहीं होने वाला। ग्राउंड लेवल पे इनके जो रियलिटी है वो थोड़ी सी अलग है। देखिए तो अच्छा एक चीज और है, अब एक क्वेश्चन बनता है सर टिपिंग पॉइंट का मतलब क्या है, जरा इसको भी बताते हैं जरा, देखिए समझिए बच्चे, आप देख पाएंगे, have a look on this diagram. देखिए यहाँ पे बहुत ही बड़ा जो आइस शेल्फ है वो रखा हुआ है और पानी देखिए यहाँ पे नीचे बह रहा है। जब यहाँ पे टेम्परेचर बढ़ता है तो टेम्परेचर के बढ़ने से देखिए यहाँ पे जो नीचे की लाइन है बच्चे वो पिघलना शुरू हो जाती है। आप देख पा रहे हैं कि जब पानी नीचे जाना शुरू करेगा तो बहुत ज्यादा मात्रा में नीचे से जो नीचे से जो बर्फ है वो पिघलना शुरू हो जाएगी, क्योंकि आप जानते हैं कि फोर डिग्री सेंटीग्रेड पे पानी देखिए नॉर्मल स्पीड पे बहता है, बहता है, डेंसिटी मैक्सिमम होती है इसकी। तो यहाँ पे अगर जितना ज्यादा देखिए यहाँ पे हम बात करेंगे पानी जितना अंदर रहेगा उतना ये एरिया जल्दी टूट सकता है, और इसलिए यहाँ पे जो बर्फ के टुकड़े हैं वो जल्दी हो रहे हैं। क्यों? क्योंकि नीचे जो पानी है वो काफी अंदर तक, काफी गहराई तक यहाँ पे अंटार्कटिका में पहुंच चुका है, और इसी कारण से जो आइसबर्ग्स हैं वो बहुत स्पीड से टूट भी रहे हैं। ये साइंटिस्ट साइंटिस्ट ने यहाँ पे रिसर्च निकाला है। देखिए इस साल जो यहाँ पे नवंबर 2021 में जो ग्लासगो में देखिए सीओपी छब्बीस होने वाला है, जिसमें कहा जा रहा है कि हम कार्बन एमिशन को यहाँ पे 50% कम कर देंगे, और बहुत सारे देश ऐसा करने में देखिए इंटरेस्टेड भी हैं और कहने के करना भी चाहते हैं।
मैं बस यही कहना चाहूंगा कि करिए, देखिए बाद में यहाँ पे चीजें आपकी बस में होने वाली नहीं है। तो यहाँ पे हमने बात की, देखिए भारत ने बहुत सारे रिसर्च सेंटर बनाए हैं, जैसे भारतीय बच्चे जो परमानेंट रिसर्च सेंटर है इंडिया के अंदर, यहाँ पे सबसे पहले कौन सा था, दक्षिण गंगोत्री था। देखिए बाद में फिर कौन सा यहाँ पे मैत्री था जो बना था। चलो नेक्स्ट क्वेश्चन यहाँ पे वो दिया गया है यहाँ पे ये कि इनमें से कौन सा नेशन है जिसने पास किया है bill to counter a rise in the anti Asian hate crimes amid the COVID 19 pandemic. Most important question. देखिए हुआ क्या है, जो पश्चिम के देश हैं, जो वेस्टर्न कंट्रीज हैं, उनका यह मानना है कि जो एशियन कंट्रीज हैं, और एशियन कंट्रीज में खासकर कंट्री की आप जानते हो, बात जानते हैं जिस जहां से पूरा का पूरा वायरस निकला है। तो हुआ क्या है कि पश्चिम के देशों ने एक मानसिकता डेवलप कर ली है कि वो एशियन कंट्रीज के जो ओरिजिन वाले पीपल्स उनसे हेट करना शुरू कर चुके हैं। उनका मानना है कि यार यही लोग हैं जो कोविड को लेके यहां पर आए हैं। तो इस कारण से हुआ क्या कि बहुत सारी घटनाएं हैं जो देखने को मिली हैं, और उस कंट्री का नाम है USA, that is United States of America. अब सिंपल कह सकते हैं यूएस। तो यूएस ने क्या किया मेरे साथियों, यहां पे देखिए 18 मई को पास कर दिया है bill to counter a rise in the anti Asian hate crimes again amid the COVID 19 pandemic situation. तो उनका ये कहना कि ऐसा नहीं है यार, हमारे हमारी इस कंट्री में बहुत सारे लोग हैं जो एशियन पैसिफिक रीजन से आते हैं, और ऐसा नहीं है कि हर किसी ने यहाँ पे कोविड को ट्रांसफर नहीं किया। हाँ, इनका मानना किसी और की तरफ है, इशारा बिल्कुल करते हैं और बहुत सारे रिपोर्ट्स भी कहते भी हैं। लेकिन यहाँ पे इस तरह से देखिए भेद नीति होना सही मायने में तो सही नहीं है, मैं यही कहूंगा आप लोगों से। तो ये अच्छा काम किया है देखिए यूएसए के गवर्नमेंट ने, और इसे यहाँ पे पास कर दिया है। क्यों? क्योंकि देखिए यहाँ पे अप्रैल के अंदर और मई महीने के अंदर बहुत सारी ऐसी घटनाएं थी जो घटित की गई थी। तो यहाँ पे हम जब बात करते हैं देखिए तो चौदह सौ चौदह के फोर्टीन हंड्रेड के आसपास जो रिपोर्ट्स है ना वो सामने आई थी तीन हफ्तों के अंदर ही। यहाँ पे देखिए हम जब बात करते हैं तो यहाँ पे देखिए कहा जाता है कि 40 स्टेट्स हैं यूएसए के अंदर जहां पे ये घटना घटित हो रही थी और जिस कारण से यूएसए को ये जो बिल है ये लाना पड़ा था। तो जो बाइडन कैप्टन जो बाइडन यहाँ पे देखिए इसको यहाँ पे लाने वाले मुख्य व्यक्ति बने हैं। आप जानते हैं कि प्रेसिडेंट है यहाँ पे यूएसए के। नेक्स्ट क्वेश्चन यहाँ पे दिया गया है कि कैसे देखिए अपॉइंट किया गया as the head coach of the team India during the tour of Sri Lanka in July 2021। तो जुलाई 2021 में जो इंडिया का टूर होने वाला है श्रीलंका पर, उसे किस उनमें किस व्यक्ति को देखिए हेड कोच बनाया गया पे टीम इंडिया का? तो उसका सही आंसर बच्चा पे क्या देखिए यहाँ पे राहुल द्रविड़ है। Yes, Rahul Dravid is the right answer. तो राहुल द्रविड़ बने देखिए head coach for the team India tour for the Sri Lanka. ये बहुत इंपॉर्टेंट फैक्ट है, आपको पता याद कर लीजिएगा। ये मैंने बेसिकली आपको यहाँ पे बता दी है। और आप जानते हैं हम जब बात करेंगे यहाँ पे देखिए श्रीलंका के बारे में, तो श्रीलंका के अंदर देखिए जुलाई 13 से 27 के बीच में यहाँ पे टी ट्वेंटी और यहाँ पे ओडीआई मैचेस खेलने वाले हैं इंडिया। बीसीसीआई ने देखिए रमेश पोवार को यहाँ पे अपॉइंट किया as head coach of the Indian women cricket team. Most important fact है जो आपको मैं बता चुका था प्रीवियसली। चलिए बच्चे नेक्स्ट क्वेश्चन यहाँ पे दिया गया है, देखिए बहुत ही ज्यादा इंपॉर्टेंट वो ये है कि जो पिनाराई विजयन है, आप इनकी फोटो यहाँ पे देख पाएंगे पिनाराई विजयन की जी।
कि इन्होंने किस राज्य के मुख्यमंत्री के रूप में शपथ ली है। तो मैं बता दूं मेरे साथियों, ये दोबारा से मुख्यमंत्री बने हैं किस राज्य के, यहाँ पे केरल राज्य के। तो राइट आंसर यहाँ पे क्या है, यहाँ पे बच्चे यहाँ पे केरला है, Kerala is the right answer. देखिए तो यहाँ पे देखिए हम जब बात करते हैं तो पिनाराई विजयन जी को देखिए मुख्यमंत्री बनाया गया है। और हम जब बात करेंगे तो देखिए यहाँ पे मुख्यमंत्री को जो शपथ दिलाई है वो दिलाई है गवर्नर ने। गवर्नर का नाम यहाँ पे क्या है, आसिफ सॉरी आरिफ मोहम्मद खान। तो आरिफ मोहम्मद खान जी के द्वारा देखिए यहाँ पे शपथ दिलाई गई है। और यहाँ पे ज्यादा इन्वाइट्स नहीं किए गए थे क्योंकि यहाँ पे पैंडेमिक की सिचुएशन यहाँ पे चल रही है। तो आप इनकी फोटो पे देख पाएंगे। देखिए केरला की जब बात करते हैं तो यहाँ पे हम जब बात करते हैं विजयन जी देखिए यहाँ पे नए मुख्यमंत्री बन चुके हैं, आरिफ मोहम्मद खान यहाँ पे गवर्नर हैं और तिरुवनंतपुरम देखिए यहाँ पे क्या है, कैपिटल है। अब केरल की जब बात करेंगे मेरे साथ बहुत इंपॉर्टेंट फैक्ट बता रहा हूं। देखिए केरल के अंदर देखिए बहुत सारी यहाँ पे लगून लेक्स पाई जाती है, बहुत सारी यहाँ पे क्या है भैया, लगून लेक्स हैं। हम जब बात करते हैं केरल की लगून, लगून लेक्स के बारे में तो इन्हें एक नाम दिया गया है जिसे बोलते हैं कयाल झील। एग्जामिनेशन में बहुत ही इंपॉर्टेंट फैक्ट पूछते हैं बच्चे ये कि ये बता दीजिए कि यहाँ पे जो केरल स्टेट है तो केरल स्टेट के अंदर यहाँ पे पाए जाने वाली जो कयाल झील होती है बच्चे, जो लेगून झीलें हैं उन्हें क्या कहा जाता है, इन्हें बोलते हैं कयाल लेक्स। क्या बोलते हैं बच्चे यहाँ पे, कयाल लेक्स कहते हैं। चलो नेक्स्ट क्वेश्चन पे दिया गया वो ये है कि यहाँ पे रिसेंटली स्टेट गवर्नमेंट ने अनाउंस किया है, कौन से स्टेट गवर्नमेंट ने अनाउंस किया है कि वो फिक्स डिपॉजिट करने वाली है 10 लाख रुपए का, जो यहाँ पे बच्चे अनाथ हुए हैं इस कोविड नाइनटीन की पैंडेमिक के अंदर। तो इससे अनाउंसमेंट करने वाली जो सरकार है बच्चे वो कौन सी देखिए पे आंध्र प्रदेश की है। तो आंध्र प्रदेश राज्य गवर्नमेंट के द्वारा मेरे साथियों इसे अनाउंस किया गया कि जो बच्चे इस बार यहाँ पे अनाथ हो गए हैं कोविड नाइनटीन की पैंडेमिक के अंदर, तो राज्य सरकार उन बच्चों को यहाँ पे 10 लाख रुपए का जो डिपोजिशन है, देखिए जो फिक्स डिपॉजिट है वो करने वाली है। और ये घोषणा की है यहाँ पे सीएम वाई एस जगनमोहन रेड्डी जी के द्वारा। बहुत बड़ा इनिशिएटिव है जो राज्य सरकार के द्वारा लिया गया है। तो देखिए आप देख पाएंगे मेरे साथियों कि पूरा का पूरा देखिए आर्टिकल है जहां पे दिया गया है कि जो बच्चे अपने पेरेंट्स को लॉस कर चुके हैं, उनका लॉस हो चुका है, पेरेंट्स का लॉस हो चुका है कोविड नाइनटीन के अंदर, तो उनके लिए सरकार ये बहुत बड़ा कदम उठाने वाली है। चलिए मध्य प्रदेश सरकार ने भी देखिए यहाँ पे मंथली पेंशन और फ्री एजुकेशन दी है बच्चों को, ऐसे बच्चों को जिन्होंने अपने पेरेंट्स को खो, खो दिया है। और साथ ही साथ मैं बताता देखिए साथियों कि यहाँ पे जो अरविंद केजरीवाल जी है ना, उन्होंने भी देखिए इस प्रकार की जो योजना वो लेके आए हैं। चलिए क्वेश्चन बहुत इंपॉर्टेंट वो ये है, अभी हाल ही में किस राज्य ने बच्चे यहाँ पे देखिए हम जब बात करते हैं तो माइक्रो यहाँ पे देखिए माइकोसिस को यहाँ पे या आप कह सकते हैं देखिए <coughs> सॉरी बच्चे, तो हम जब बात कर <coughs> सॉरी तो यहाँ पे क्वेश्चन ये पूछा गया देखिए कि यहाँ पे किस राज्य के द्वारा बच्चे हम जब बात करेंगे तो यहाँ पे देखिए म्यूको जो म्यूकोरमाइकोसिस डिजीज है बच्चे उसे यहाँ पे एपिडेमिक घोषित कर दिया गया है। अब एग्जामिनेशन में ये क्वेश्चन बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है, बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है।
देखिए बच्चे, अब देखिए हम जब बात करते हैं म्यूकोरमाइकोसिस के बारे में, तो म्यूकोरमाइकोसिस को यहाँ पे देखिए पैंडेमिक घोषित करने वाला जो राज्य है वो कौन सा देखिए यहाँ पे राजस्थान है। आप आंकड़े देख पाएंगे कि म्यूकोरमाइकोसिस के बहुत सारे यहाँ पे देखिए आंकड़े आए हैं। तो राजस्थान के अंदर 400 से ज्यादा केस आए थे, उसके बाद इसे उन्होंने क्या किया देखिए इसे महामारी घोषित कर दी है। हरियाणा के अंदर भी देखिए 177 जो मरीज है वो मिल चुके हैं और यहाँ पे जो स्टीरॉइड्स है ना उनकी बिक्री को रोक दिया गया और हरियाणा में देखिए इसे महामारी घोषित करने की बात कर दी है। तेलंगाना के अंदर भी यहाँ पे 80 से ज्यादा केस है जो नोट किए जा चुके हैं और यहाँ पे देखिए नोटेबल जो डिसीज है वो लॉन्च कर दी है और साथ ही साथ मेरे साथियों देखिए इसे महामारी घोषित करने की बात चल रही है और घोषित भी कर दिया गया है। इसी तरह का इसी तरह से देखिए दिल्ली भी है और यहाँ पे मध्य प्रदेश है। देखिए मध्य प्रदेश के अंदर अभी हाल ही में महामारी तो घोषित नहीं हुई है, लेकिन केसेस यहाँ पे बहुत ज्यादा ब्लैक फंगस है जो म्यूकोरमाइकोसिस में देखिए आते हैं। चलो तो हम जब बात करेंगे देखिए यहाँ पे म्यूकोरमाइकोसिस क्या दीजिए, ठीक है, तो म्यूकोरमाइकोसिस को देखिए पैंडेमिक यहाँ पे सॉरी एपिडेमिक यहाँ पे देखिए घोषित कर दिया यहाँ पे किसने, राजस्थान ने। चलिए तो म्यूकोरमाइकोसिस देखिए ब्लैक फंगस है, आप देख पाएंगे ये ब्लैक फंगस है, इसमें हो क्या रहा है, जो पोस्ट कोविड जो पेशेंट्स हैं, जो पोस्ट कोविड पेशेंट्स हैं उनमें बहुत देखिए तरह की जो डिसीज है सामने आ रही है, जो फंगल इंफेक्शन है। और समस्या तो ये है कि बिहार के अंदर जो एम्स है ना, एम्स पटना, तो 20 मई को यहां पे एक नया इंफेक्शन आ गया है जिसे बोलते हैं व्हाइट फंगस। तो ब्लैक फंगस तो पहले से था, अब यहां पे एक फंगस और आ गया मेरे साथियों जिसका नाम है व्हाइट फंगस, और ये तो और ज्यादा डेडली हो चुका है। क्यों? क्योंकि ये हर किसी में हो रहा है। मतलब यहाँ पे देखिए हम जब बात करते हैं हर एज में हो रहा है, यहाँ पे न्यूबॉर्न बेबी के अंदर भी है, बच्चों के अंदर भी है, बूढ़ों के अंदर भी है, जवानों में भी है, पुरुषों में भी है, स्त्री में भी है। तो सब में डिसीज फैल रही है पोस्ट कोविड में, खासकर पोस्ट कोविड के अंदर जो कोविड से हम भी ठीक हो चुके होंगे उनमें कहा जा रहा है कि जो हाईली डायबिटिक पेशेंट रहते हैं या जो जिनका किडनी ट्रांसप्लांट हो चुका था या जो जो कैंसर के पेशेंट रह चुके थे उनमें ये समस्या ज्यादा देखने को मिल रही है, या जिनका इम्यून सिस्टम बहुत ज्यादा कमजोर है उनमें ये समस्या आपको खासकर देखने को मिलने वाली है। तो ये आप देख लीजिएगा आपके अकॉर्डिंगली। चलो नेक्स्ट क्वेश्चन पे दिया गया बच्चे वो ये है कि अभी यहाँ पे देखिए पूर्व मुख्यमंत्री हैं जगन्नाथ पहाड़िया जी, जिनका 19 मई को निधन हो गया है, वो किस राज्य के मुख्यमंत्री थे? तो उसका सही आंसर क्या मेरे साथियों, आंसर आप देखिए राजस्थान। तो Rajasthan is the right answer. तो ये जगन्नाथ जगन्नाथ पहाड़िया जी देखिए यहाँ पे सीएम थे यहाँ पे राजस्थान के 1980 से लेकर 1981 के बीच में। और साथ ही साथ मैं बता दूं बच्चे ये हरियाणा और बिहार के देखिए गवर्नर भी रह चुके थे। तो सिंपल सा क्वेश्चन आपसे पूछा जा सकता है। चलो ये क्वेश्चन यहाँ पे दिया गया है ये।
कि विच कॉम्ब जो यहाँ पे मेटेरॉइड है वो यहाँ पर प्रदर्शित किया जा रहा है किस देश के अंदर? तो ये प्रदर्शित किया जा रहा है देखिए कहां पे, देखिए ब्रिटेन में। तो ब्रिटेन के अंदर देखिए हम जब बात करते हैं विचकॉम, देखिए एक इलाका पड़ता है वहां पे ये मेटेरॉइड आके गिरा था। और हम जब बात करते हैं ये मेटेरॉइड वहां पे गिरा है जिसके कुछ अवशेष यहाँ पे बच गए हैं और इसे यहाँ पे प्रदर्शित किया जाता है। देखिए यहाँ पे उसकी म्यूजियम में, तो ये पड़ता है लंदन के पास में विचकॉम पड़ता है, देखिए ऑक्सफोर्ड है, वहां पे मिल्टन किंग्स है, यहाँ पे ब्रिस्टल है, तो विचकॉम वहां पे इलाका है और वहीं पे इसे प्रदर्शित किया जा रहा है। सिंपल सा क्वेश्चन था ये। नेक्स्ट क्वेश्चन पे दिया गया है कि देखिए अभी हाल ही में किस बैंक ने यहाँ पे एग्रीकल्चर प्रोडक्ट्स पर देखिए fully digital loan processing system को लॉन्च किया है। तो इसे करने वाला जो बैंक के बच्चे वो कौन से देखिए आईडीबीआई बैंक है। तो आईडीबीआई का ये कहना है कि हम देखिए एग्रीकल्चर लोन्स जो लोन्स हैं उसे और फास्ट करने वाले हैं with IDBI bank new automated system के साथ में। और ये देखिए आपको बता दूं कि जितने भी माइक्रो स्मॉल और मीडियम एंटरप्राइजेस है ना, और जितने भी एग्री प्रोडक्ट्स हैं उन सब पे जो लोन प्रोसेसिंग सिस्टम है काम करने वाला है और 50 से ज्यादा जो प्रोडक्ट्स लाइन्स हैं उसके लिए सैंक्शन मिल जाएगा आपको इस लोन इस इस एप्लीकेशन के माध्यम से, आईडीबीआई बैंक के माध्यम से। तो मुंबई में हेडक्वार्टर है, राकेश शर्मा जी सीईओ हैं। और हम जब बात करें कि एलआईसी के पेरेंट ऑर्गेनाइजेशन के अधीन ये काम करती है। नेक्स्ट क्वेश्चन पे दिया गया कि 21 मई को में से कौन सा दिवस है बच्चे जो हर साल मनाते हैं? देखिए तो हर साल मनाते हैं कौन सा, देखिए यहाँ पे आंसर यहाँ पे world day for cultural diversity, विश्व सांस्कृतिक विविधता दिवस। तो विश्व के अंदर देखिए जो बहुत सारे कल्चर्स हैं और उनमें जो डिफरेंस है उन्हें एक करने की बात कही जा रही है, विश्व पटल पे एक करने की बात कही जा रही है। तो उसके लिए दिवस मनाया जाता है यूनेस्को के माध्यम से, यूनेस्को के द्वारा इस डे को सेलिब्रेट किया जाता है। लेकिन इंडिया के लिए ये दिन थोड़ा सा अलग है। आज मैं भारत की बात करता हूं मेरे साथियों, तो भारत की देखिए जब बात करते हैं तो आज यहाँ पे देखिए नेशनल एंटी टेररिज्म डे, मतलब यहाँ पे देखिए आतंकवाद के विरुद्ध जो दिवस है वो आज ही के दिन मनाया जा रहा है। ये क्यों है? क्योंकि आज ही भारत के जो सबसे युवा प्रधानमंत्री थे राजीव गांधी जी, उनकी हत्या कर दी गई थी। यस मेरे साथियों, यहाँ पे 21 मई को ही देखिए इनका जो हत्या थी वो कर दी गई थी, इनका असैसिनेशन कर दिया गया था पे। ये बहुत इंपॉर्टेंट फैक्ट मैं बता रहा हूँ आपको। देखिए हुआ क्या था, यहाँ पे हम जब बात करते हैं तो इक्कीस मई उन्नीस सौ इक्यानवे को ही यहाँ पे राजीव गांधी जी की देखिए हत्या कर दी गई थी और ये इंडिया के यंगेस्ट प्राइम मिनिस्टर थे और इन्हीं की हत्या के दिवस के रूप में तो भारत में शांति फैले और कभी इस प्रकार से कोई घटना घटित ना हो, तो इस इन इन्हीं की जो देखिए डेथ एनिवर्सरी है ना, इन्हीं को मनाया जाना पे कौन सा पे नेशनल एंटी टेररिज्म डे। ये इंपॉर्टेंट फैक्ट है आपको जो मैंने बता दिया है। देखिए इनके पीछे जो हत्या करने वाले समूह था वो था लिट्टे, जो कहीं ना कहीं श्रीलंका से संबंधित था। तो ये मैंने आपको सारी बातें बता दी है, कभी इस पर चर्चा हम दोबारा करेंगे अच्छी तरह से। तो साथियों ये था आज का हमारा current affairs. मैं उम्मीद करता हूं आपको बहुत ही बहुत ही सारी चीजें बहुत शानदार तरीके से देखने को, जानने को, सीखने को जरूर मिलेंगी। तो चीजें पसंद आई हैं तो लाइक कीजिएगा, शेयर कीजिएगा, कमेंट जरूर कीजिएगा। आप कमेंट्स बिल्कुल नहीं करते हैं, अच्छी बात नहीं है, बहुत ही कम कमेंट्स आते हैं, कमेंट ज्यादा कीजिएगा। और सबसे इंपॉर्टेंट बात यह है, Unacademy पर आपके लिए बहुत सारे Subscription मॉडल्स मिलने वाले हैं। तो Unacademy पर आप जाइए, मेरे कोड को यूज कीजिए, that is HTSIR10 and save money on your subscription models. तो साथियों देखिए, ये था current affairs. मैं उम्मीद करता हूँ कुछ चीजें पसंद आई होंगी, तो बनी रहिए। आपको कल और भी बेहतरीन current affairs मिलने वाला है सैटरडे को। बहुत ही शानदार चीजें हैं जो आपको लेके आया मैं नई नई। तो मिलते हैं कल, घर पर रहिए, सुरक्षित रहिए। जय हिंद, जय भारत।